<clears throat> ये पाँच टूल जब मुझे नहीं पता था तो ऐसा लगता था
जिंदगी झंड बा फिर भी घमंड बा।
क्योंकि ये पाँच टूल पाँच अलग अलग काम करते हैं और ये क्वालिटी कंटेंट को बिजनेस में कन्वर्ट कर देते हैं।
और
ये टूल मेरी वीडियोस का रीच इंक्रीज करके लोगों को क्लिक करवाने के लिए मजबूर कर देता है।
और
ये मेरे लिए स्टोरी ऑन बोर्ड करता है और स्क्रिप्ट लिखता है।
और
इससे मैं ऑडियो और साउंड इफेक्ट्स का फ्री इस्तेमाल कर सकता हूँ।
और।
सब यही जान लेगा क्या? पाँच में से ये पहला टूल जिसका दूसरा काम होता है एक वीडियो बनाने में, वो आगे बताऊँगा ना।
तो पहला क्या था?
स्टोरी टेलिंग, क्या बताना है, कैसे बताना है, कितना बताना है, कैमरा एंगल्स क्या होने चाहिए, वो सीन कैसा दिखेगा, यहाँ तक कि ये टूल ये भी बता देता है कि कौन सा लेंस और कौन सी फोकल लेंथ पे आपको वो सीन शूट करना चाहिए जिससे लोगों को मजा आ जाए। अगर आप एक फिल्म मेकर हैं या कंटेंट क्रिएटर हैं, डॉक्यूमेंट्रीज बनाते हैं, एक मार्केटिंग एजेंसी है, आप जब अपने क्लाइंट्स के लिए कोई वीडियो प्रोजेक्ट बनाते हैं तो आपको सीन को इमेजिन करना पड़ता है कि वो सीन कैसा दिखेगा और उसमें घंटों की मेहनत लगती है और स्क्रिप्ट राइटिंग भी लगती है, फिर आपको एक स्टोरी बोर्ड बनाना पड़ता है। वहीं ये टूल जो है काम मिनटों में कर देता है। बस जो भी आपका आइडिया है जिस पे कंटेंट बनाना है उसको डालो और उसकी पूरा स्टोरी बोर्ड तैयार। इवन फिल्म मेकर्स की रिसर्च और उनके एक्सपीरियंस से इस टूल को बनाया गया है, मुझे बताने की जरूरत नहीं है। बस स्टोरी बोर्ड AI के ऊपर जाओ और फ्री ट्रायल पे क्लिक करके सात दिन बढ़िया यूज करो। सात दिन के ट्रायल के बाद ये पेड हो जाता है, लेकिन अगर प्रैक्टिकली देखा जाए तो ये सस्ता पड़ता है। जैसा हम देख सकते हैं फ्रीलांसर पैक जो है वो फोर्टी नाइन डॉलर्स का आता है, यानी कि करीबन चार हजार रुपए। लेकिन अगर आप एक मार्केटिंग एजेंसी हैं या कंटेंट एजेंसी खोलना चाहते हैं या अपने कंटेंट बनाना चाहते हैं टॉप नॉच क्वालिटी का, तो आपको उसके लिए एक डेडिकेटेड बंदा रखना पड़ता है जिसकी मिनिमम कॉस्ट दस हजार से तीस हजार के बीच में जाती है। हाँ, अगर आप खुद करना चाहते हैं तो वो और भी अच्छा होता है, लेकिन वो प्रोडक्टिव नहीं हो पाता। ये टूल बनाया ही इसलिए गया था कि आपकी प्रोडक्टिविटी इंक्रीज हो स्टोरी टेलिंग में, जिससे आप ज्यादा से ज्यादा क्लाइंट्स को ऑनबोर्ड करके ज्यादा से ज्यादा, समझ रहे हो ना। और अगर मैं आरओआई कंपेयर करूं, अगर मैं गलत हूं तो मुझे कमेंट में जरूर टोकना कि अगर एक स्टोरी टेलर है, वीडियो एडिटर है, वो एक सीन को बनाने के लिए कितना खर्च करता है, तो एज इन मेरा एक्सपीरियंस है मिनिमम वो ट्वेंटी थाउजेंड तो उसके कहीं नहीं जाएँगे, वो जरूर लेगा। तो जब आप क्लाइंट्स के लिए वीडियो बनाते हैं तो आपका मिनिमम कॉस्ट एक वीडियो का आ जाता है फिफ्टीन थाउजेंड मिनिमम, और मैक्सिमम आप कितना भी ले सकते हैं, वो आपकी क्वालिटी पे निर्भर करता है। एग्जाम्पल के लिए तन्मय भट्ट जो एड्स की स्क्रिप्ट राइटिंग करते थे और स्टोरी मूड बोर्ड्स बनाते थे, उनका क्या कहना था?
2010, 12,000 rupees for story, 12,000 rupees for screenplay, 12,000 rupees for dialogue. और।
वैसे एक अंदर की बात बताऊं, इसके साथ हम डॉक्यूमेंट्री शूट करने वाले हैं कुछ महीनों बाद। उस डॉक्यूमेंट्री में हम जाके देखेंगे कि बिजनेसेस कैसे काम करते हैं, तो उसकी जो स्टोरी बोर्डिंग होगी वो हम इससे करवाएँगे, ताकि आपको और अंदाजा हो कि भाई स्टोरी टेलिंग में ये कैसा टूल काम करता है। Tool number two, sound effects बहुत ही बढ़िया तरीका है अपने कंटेंट में लोगों को हुक करवाने के लिए। लेकिन लफड़ा ये था कि रॉयल्टी और कॉपीराइट से मैं भी बड़ा परेशान था। फिर मुझे मिला क्रूटो स्टूडियो का साथ। अब मेरा वीडियो भी कहता है,
अब मैं हट्टा कट्टा हूँ।
और सबसे मजे की बात ये फ्री फॉरएवर टूल है। हाँ, कुछ हद तक।
अब ज़रा 50 सेकंड्स के लिए इन साउंड्स को सुनना, और ये साउंड्स सिर्फ मैंने अपने कर्सर से बनाए हैं। आप कस्टमाइज साउंड्स बना सकते हैं और अपने हिसाब से तय कर सकते हैं कि आपको क्या सुनाना है ऑडियंस को। मुझे चिड़ियों की आवाज़ ज़्यादा चाहिए या ट्रैफिक की आवाज़ ज़्यादा चाहिए। और सिर्फ आपको अपने माउस से इस साउंड्स को जनरेट करना है। चाहे मैं कपड़े पहनूं, बैग को ठीक करूं, चाबियां ढूंढूं, मेरे पांव कहाँ पड़ रहे हैं, कीचड़ में कि रेत पे। वैसे अगर आप चाहें तो इसे सिस्टम में इंस्टॉल कर सकते हैं, वरना डाविंची रिजॉल्व में इसका एक प्लगइन भी आता है जो इनबिल्ट रहता है। इसका बड़ा फायदा है, जो मुझे साउंड्स चाहिए होते हैं कॉपीराइट या रॉयल्टी फ्री में मुझे वो मिलते नहीं है, और जो मिलते हैं उनको मैं मैनिपुलेट नहीं कर सकता, जैसे हैं मुझे वैसे लगाने पड़ेंगे। यहाँ पर मैं अपने हिसाब से साउंड इफेक्ट्स बना सकता हूँ, मजे करो। अब आते हैं ये तीसरे टूल की तरफ। यार ये सबसे बड़ी दिक्कत है कि लोग वीडियो पे आते हैं लेकिन स्क्रॉल कर देते हैं। अंदर से ऐसा फील आता है कि लोगों के लिए हमारा कंटेंट डस्टबिन हो गया है, क्लिक ही नहीं करते यार। उसे हम टेक्निकल भाषा में सीटीआर कम होना कहते हैं। जितना अच्छा सीटीआर उतने अच्छे लोग, मतलब ज्यादा व्यूज का मैट्रिक्स भी सीटीआर पे डिपेंड करता है। वो बात अलग है, उसमें आपका वॉच टाइम भी जुड़ता है, लेकिन उसकी सारी बातें हमने इस वाली वीडियो में ऑलरेडी कर रखी हैं तो हम नहीं करेंगे। हम सीधा देखेंगे कि सीटीआर कंट्रोल या बढ़ाने के लिए सबसे मेन पॉइंट क्या होता है, थंबनेल। देखो थंबनेल की तीन प्रॉपर्टीज होती हैं और अगर तीनों प्रॉपर्टीज में थंबनेल आपका खरा उतर रहा है तो उसकी किस्मत चमकेगी, उसके साथ साथ आपकी भी। पहला कॉन्ट्रास्ट और सैचुरेशन, दूसरा नंबर ऑफ एलिमेंट्स यानी कितनी चीजें आपने उस थंबनेल में ठूस रखी हैं, और तीसरा ह्यूमन एलिमेंट इमोशन, आपका एक्सप्रेशन क्या है उस थंबनेल के अंदर, क्या लोग उससे रिलेट कर पा रहे हैं कि नहीं। तो आपके थंबनेल में वो चीज है कि नहीं जिससे लोग उस पर क्लिक करें, तो वो जानने के लिए आप सीधा जाओ थंबनेल AI के अंदर, बस अपने थंबनेल को अपलोड करो और आपको ये रिजल्ट दिखा देगा कि भाई आपका कितना अच्छा है और कितना बुरा है। ये आपको ये भी बता देगा कि आपको ऐसा क्या चीज करनी चाहिए जिससे आपका थंबनेल इंप्रूव हो सके। हाँ, ये भी याद रखना कि थंबनेल और टाइटल दोनों सिंक्रोनाइज फॉर्म में होने चाहिए, यानी कि मेल जोल होना चाहिए। पता चला आपने थंबनेल पूरी नाइन रेटिंग का बना दिया लेकिन टाइटल में आप कर गए गलती। तो इसी बात पे कमेंट मत करना, विचार रखना। टूल नंबर चार, कंटेंट बनाने के लिए सबसे बड़ी दिक्कत होती है लाइटिंग की। अगर लाइटिंग सही ना हो तो गड़बड़ हो जाती है। ऐसा सीन कुछ ऐसा दिखने लगता है। और बहुत से इन्फ्लुएंसर्स ने हमें बताया कि एक ऐसा टूल आता है जहां पर रीलाइट करके आप अपने फोटोज में लाइट आर्टिफिशियली इंप्लीमेंट कर सकते हैं, लेकिन वो सिर्फ इमेजेस के लिए था, वीडियो के लिए हमें चाहिए ना। वैसे एक ऐसा टूल है, लेकिन डाविंची रिजॉल्व में आपको एक रीलाइट प्लगइन मिलता है। आप अपने वीडियोस के अंदर लाइटिंग को मैनिपुलेट कर सकते हैं। डाविंची रिजॉल्व का 18 वर्जन के बाद उन्होंने अपना न्यूरल इंजन को जो एडवांस किया है, मतलब प्रीमियर प्रो जैसे सॉफ्टवेयर्स भी यार कुछ नहीं लगते उसके सामने। तो एक इंडस्ट्री स्टैंडर्ड बन चुका है अब डाविंची रिजॉल्व। अगर आपको थोड़ी बहुत जानकारी होगी तो आप समझते हैं इस चीज को। लेकिन दिक्कत ये हो गई कि रीलाइट फीचर जो है वो स्टूडियो वर्जन में ही आता है और जिसकी वन टाइम पेमेंट है कुछ इतनी। लेकिन वीडियो में रीलाइटिंग का यूज करके आप अपनी क्वालिटी को और इंक्रीज कर सकते हैं, अपने कैरेक्टर्स के फेस और एनवायरनमेंट को रीलाइट कर सकते हैं किसी भी कलर के साथ, तो आरजीबी लाइट्स का भी खर्चा थोड़ा कम हो जाएगा। खैर दिक्कत यह है कि आपकी तरह मेरे पास भी इसका फ्री वर्जन ही है, लेकिन एक कंटेंट क्रिएटर को पता होना चाहिए कि भाई ऐसे फीचर्स भी हैं। टूल नंबर पांच, ऑडियो स्ट्रेच। कभी-कभी क्या होता है कि म्यूजिक इतना बड़ा नहीं होता लेकिन वीडियो बहुत बड़ी होती है, लेकिन उस म्यूजिक को हमें पूरा चलाना होता है, वरना बीच में अगर कट डालते हैं ना तो बहुत ही मतलब ए, क्या बोलते हैं इसको, नूब जैसी फीलिंग आती है, एकदम टेप रिकॉर्डर वाली फील होती है, फिर से चला दिया इसने। लेकिन कुछ लोग लगाते भी हैं, जब वो म्यूजिक एंड होने वाला होता है ना तब वो कट लगा देते हैं, फिर वहीं से चालू कर देते हैं नया। फिल्मोरा का ये फीचर मैंने खुद बहुत बार इस्तेमाल किया है। अब आप देख सकते हैं कि यार ऑडियो वीडियो से छोटा है। सिंपली ऑडियो स्ट्रेच के ऑप्शन पे जाएंगे और अपने ऑडियो पे आके इसको स्ट्रेच कर देंगे वीडियो जितनी लेंथ तक, और जितना वीडियो उतना ही ऑडियो। लेकिन इन पांच टूल्स के अलावा एक और टूल है और एक content creation में सबसे जरूरी टूल है रिसर्च टूल। उसके लिए हमने कुछ टूल्स बता रखे हैं अपनी इस वाली वीडियो में, आप जाके चेकआउट कर लेना। मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बी busy.